Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, EWS का केस सुप्रीम कोर्ट में काफ़ी दिनों से चल रहा था। पिछले साल 2021 में NEET UG व पीजी की Counseling भी इसके कारण काफ़ी दिनों तक होल्ड में रही थी। इसके बाद में आज इसके ऊपर फैसला आ गया है और केंद्र सरकार ने संविधान में संशोधन कर सामान्य वर्ग के आर्थिक रूप से कमजोर लोगों के लिए 10% आरक्षण का प्रावधान किया था। इसे सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई थी, यानी कि पिछले साल ये सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल किया गया था EWS के regarding. तो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाते हुए EWS आरक्षण को बरकरार रखा है, यानी कि जो EWS का आरक्षण है, जो reservation पहले से लागू है वही कंटिन्यू रहेगा, इसमें कोई किसी प्रकार की चेंजिंग नहीं होगी। ये सुप्रीम कोर्ट ने फैसला इसके बारे में सुनाया है। तो ये एक छोटी सी इंफॉर्मेशन थी जो मैंने आपको देनी थी। मैंने ये उचित समझा कि ये आपको भी इंफॉर्मेशन इसके बारे में होनी चाहिए EWS की regarding, क्योंकि ये काफ़ी दिनों से सुप्रीम कोर्ट में केस पेंडिंग था, हियरिंग हो रही थी लगातार, लेकिन इसका कोई डिसीजन आया नहीं था। लेकिन ये अभी क्लियर डिसीजन आ चुका है, ये है यथावत रहेगा, यानी कि EWS का 10% जो reservation है वो लागू रहेगा। तो ये छोटी सी जानकारी आपके लिए है। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।